अब इसका करते हैं और देखते हैं कैसा है यह इसका करते हैं और इसको जला के देखते हैं अब इसका करते हैं तो बहुत यूसफुल है क्योंकि मैं हमेशा ट्रावल करता रहता हूं तो जरुत पड़ सकता है कि इसको हटाते हैं अब यहां से लग रह यहां अच्छा लग रहा है इसको ऐसे ओपन करना है शायद येस ओके येक मैनुल है इसमें कैसी यूज करना है इसको आप पड़ सकते हैं आपके और यह है गैस्टोव यह उपर का ऐसे फिक्स होता है यह वर्नर है यहां पर यह पता नहीं क्या है यहां पर क्या आता है मुझे भी नहीं पता ही आप इसके अंदर रखके ऐसे कैरी करके जा सकते हो इसको साइड में रखते हैं अभी यह स्वीच है ओन ऑफ करने का और यह यह ऑटोमेटिड है मतलब इसमें लाइटर इन विल्ट रहता है यह शायद लाइटर के लिए हो सकता है इसको निकालते हैं यह मुझे पड़ा था जो कि शायद फीलिंग कर लिए यह फिलिंग गैस फिलिंग करने के लिए हैं यहां के दूसरा वाला से लिखता है है कै metals कि अपे बता क्या है कि आपको अगर इस सब्सक्राइब कर लेना है घ्रम पाइपस बाइब पाना बढ़ा वालागे के सब्सक्राइब लगानाय है तो आप इसने फिट करके आइब यहां पर पाइप लगा सकते हूं इसको अभी देखना है कि इसको कैसे यूज करते हैं make sure, make sure यह जो side है, यह unlock position में हो गई, this is locked, यह unlock होता है, यह off हो लगाने से पहले proper manual puddle हो, क्योंकि बहुत risky होता है, so safety के लिए proper manual puddle हो लगाने से पहले हां इसको ऐसे fix करना है, यहां पर जो आपको knob देख रहा है, उसके एंदर डालना हैं यह पार्ट यह जो part gap है इसको ऐसे रखना है, यहां में पर इसको ऑशक दाल और इधर को लॉग करदेते हैं, that's it हो गया रेडी तो यह हो गया गैस रेडी और इसको अभी जलाते हैं यह आप देख सकते हो यह अगर आप यहां पर स्विच आउन करोगे यह आप यह जल जाएगा लेकिन मैं यहां पर इसक लेना नहीं चाहता हूं लेस्ट दूइट आउसाइड यह इसको एसे करके इसको कम ज्यादा कर सकते हो फोब आपको दिख रहे हैं यहां करके इसको फ्लेम कम ज्यादा कर सकते हो थोड़ा सा मैंगी बनाते हैं ब्रेक फ़्वर्श के लिए वो मेरे नत की सबस्टों से एिए गब होताग्याधिस वो अज़ बाद में लाद कर दोते हैं जे लो आद कि लादिए सबस्कार में वहादिए जब पालाँ जब एंब सिर्वाइब जब अलब फिर्ट करेंगे और फिर निकल जाएंगे